ठीक है बेटा तो आज की हमारी क्लास है, ठीक है? आज की हमारी क्लास क्या है? आज की सर ये चैप्टर कब तक खत्म हो जाएगा? हो रहा है अभी तो जल्दी खत्म करवा दूँ? हो रहा है, बढ़िया से हो रहा है, होने दो, ठीक है? तो आज का चैप्टर है बायोन्सी आज का टॉपिक है बायोन्सी और बायोन्सी को आज हम अच्छे से पढ़ लेंगे, ठीक है? वैसे बायोन्सी का मतलब तुम बहुत अच्छे से जानते हो, है ना? इसका हिंदी में मतलब होता है उत्प्लावन बल, ठीक है? अच्छा ये बायोन्सी कहाँ लगता है? कोई बताएगा? बायोन्सी तुमने कहाँ पढ़ा हुआ है? किसी ने कुछ ये वर्ड सुना हुआ है बायोन्सी?
वाटर में।
सर what fluids में।
हाँ देखो तुम्हें ना एक एक ऐसे में दिखा रहा हूँ, एक डायग्राम दिखा रहा हूँ, देखो इस तरीके से, ठीक है? यहाँ पर तुम्हें एक चीज दिख रही होगी कि यहाँ पर ना ये वाटर का कॉलम है, देखो ऐसे करके ये ये एक वाटर का, ये वाटर है, ठीक है? वाटर है, और वाटर के अंदर ना एक बॉडी दिख रही होगी तुम्हें, ठीक है? एक सॉलिड बॉडी यहाँ पर दिख रही है, राइट? अच्छा जो भी आए ना वो अपने आप को म्यूट कर ले, ठीक है? और क्वेश्चन पूछना हो तो अनम्यूट करके पूछ लेना, ठीक है? चलो स्टार्ट करते हैं। तो बेटा ये है बायोन्सी। बायोन्सी देखो क्या होता है कि अगर हम किसी भी चीज को fluid में डालेंगे, है ना, fluid में डालेंगे तो होगा क्या, उस पे एक अपवर्ड थ्रस्ट लगता है, ठीक है? एक अपवर्ड फोर्स लगता है उस ऑब्जेक्ट पे, देखो ऊपर की तरफ एक फोर्स लगेगा, ठीक है? इस वाले फोर्स को हम क्या कहते हैं, अपवर्ड थ्रस्ट कहेंगे इसे, क्या कहेंगे, अपवर्ड थ्रस्ट, ठीक है? और इस अपवर्ड थ्रस्ट को ही हम क्या कहते हैं, बायोन्ट फोर्स भी कहते हैं, ठीक है? इसका दूसरा नाम क्या है, बायोन्ट फोर्स, ठीक है? और इस फिनोमिना को क्या कहेंगे हम, बायोन्सी, राइट? तो जब भी कोई चीज वाटर के अंदर जाती है या fluid के अंदर जाती है तो वो क्या फील करती है, वो अपना थोड़ा मास क्या कम फील करती है। क्यों? क्योंकि उस पे ऊपर की तरफ क्या लगता है, एक फोर्स लगता है, इसको हम बायोन्ट फोर्स कहते हैं। और इस फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, इस फिनोमिना को हम कहते हैं बायोन्सी, राइट? सो यहाँ पर मैं तुम्हें लिखवा देता हूं, देखो the upward force, the upward force acting on a body, acting on a body when immersed in, when immersed in fluid is called upthrust, ठीक है? इसको अपथ्रस्ट भी कह सकते हैं या बायोन्ट फोर्स भी कह सकते हैं, अपथ्रस्ट और बायोन्ट फोर्स, बायोन्ट फोर्स, ठीक है? And this phenomena is called, and this phenomena is called, this phenomena, phenomenon is called, is called, ठीक है, एक सेकंड में सबको अनम्यूट कर दूं।
हम्म एंड this phenomena, जिसको भी क्वेश्चन पूछना है वो अपना हैंड रेज कर लेना, ठीक है। And this phenomena is called what? Buoyancy, ठीक है। और इस फिनोमिना को हम बायोन्सी कहते हैं, ठीक है। इस फिनोमिना इज कॉल्ड बायोन्सी, ठीक है। तो तुमने देखा होगा जब भी तुम स्विमिंग करने जाते हो तो तुम्हें थोड़ा हल्का सा फील होता है, है ना। हल्का सा फील क्यों होता है? क्योंकि तुम्हारा वेट कहाँ लग रहा है? नीचे की तरफ, ठीक है। लेकिन एक और फोर्स आ गया उस fluid में जो तुम्हें ऊपर की तरफ धकेल रहा है, ठीक है। तो बेटा इसी फिनोमिना को हम क्या कहते हैं? बायोन्सी। और वो जो फोर्स लग रहा है उसको या तो हम अपथ्रस्ट कहते हैं या बायोन्ट फोर्स कहते हैं। बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है। अच्छा, ये वाला जो फोर्स है ये किसने बताया था? देखो सबसे पहले इस बार के फोर्स, इस, इस, इस फोर्स के बारे में एक साइंटिस्ट थे, क्या नाम था उनका? आर्किमिडीज, ठीक है। आर्किमिडीज ने सबसे पहले बताया था और इसके पीछे क्या दिया था उन्होंने? एक लॉजिक भी दिया और फॉर्मूला भी बताया कि क्या फॉर्मूला इसमें यूज होगा, ठीक है। तो जरा देख लेते हैं कि ये आर्किमिडीज प्रिंसिपल क्या था, ठीक है। तो नेक्स्ट चीज जो हमें पढ़नी है वो आर्किमिडीज प्रिंसिपल पढ़ना है, ठीक है। तो देखो यहाँ तक तो बहुत सिंपल सी चीज है, अगर कोई भी चीज fluid में है तो उस पर एक अपथ्रस्ट लगता है, ठीक है, और उसका वेट क्या हो जाता है? थोड़ा हल्का हो जाता है, ठीक है। इसी फिनोमिना को हम बायोन्सी कहते हैं, बायोन्सी, राइट। अब हम यहाँ पर पढ़ते हैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल। इस बायोन्सी को बताने वाले थे कौन? वो थे आर्किमिडीज, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा आर्किमिडीज प्रिंसिपल, ठीक है। आर्किमिडीज प्रिंसिपल, ठीक है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल। तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल ना जरा ध्यान से देखना और समझना इस चीज को, ठीक है, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। ये कई वैसे बहुत सारे लोग इस चीज को स्किप कर देते हैं, लेकिन हम इसको स्किप नहीं कर रहे हैं, ठीक है। हम इसको बहुत अच्छे से पढ़ने जा रहे हैं क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन तुम्हारे एंट्रेंस वगैरह में आ सकता है, ठीक है। तो ध्यान से देख लेना ये आर्किमिडीज प्रिंसिपल है क्या। अच्छा, आर्किमिडीज प्रिंसिपल को अगर अच्छे से समझना है ना तो मैं तुम्हें एक डायग्राम दिखाने जा रहा हूं, जरा इस डायग्राम को देखो अच्छे से, ठीक है। इस डायग्राम को देखना, ए, एक सेकेंड, हम्म, ये डायग्राम देखो बेटे, और ये डायग्राम देख के बताओ तुम्हें क्या लग रहा है। देखना एक सेकंड, मैं अनम्यूट कर दूं सबको, म्यूट, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, जरा ध्यान से देखो आर्किमिडीज ने क्या करा और ये चीज लॉजिकल है या नहीं है। तुम्हें एक कंटेनर दिख रहा होगा यहाँ पर, है ना, ये कंटेनर दिख रहा है, इस कंटेनर में वाटर फिल्ड अप है, ठीक है। अच्छा यहाँ पर हुआ क्या, देखो यहाँ ये स्प्रिंग बैलेंस है, स्प्रिंग बैलेंस जानते हो जो वेट बताता है, है ना, ये कितने वेट का। अच्छा इसका जो एक्चुअल वेट है ये कितने का है, टू के जी का है। अब एक बात मुझे बताना जरा सोच के, अगर मैं किसी भी चीज को, किसी भी ऑब्जेक्ट को किसके अंदर डालूँगा, पानी के अंदर डालूँगा, तो उस पर एक अपवर्ड फोर्स लगेगा या नहीं लगेगा? बिल्कुल लगेगा, जिसको हम बायोन्सी कह रहे थे, है ना।
और वो अपना कुछ वेट क्या कर देगी, लूज कर देगी, है ना। अच्छा, जितना वो वेट लूज कर देगी ना, उतना वाटर राइज हो जाएगा, उतना वाटर क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ राइज होगा। और जो भी राइज हुआ वाटर है वो देखो हमने इसमें ड्रॉ कर लिया है, ठीक है। और बड़ी हैरानी की बात ये था कि जितना फोर्स इस पे लग रहा है, ठीक है, जितना इसने लूज करा था वेट, उसको अगर हम जानना चाहते हैं तो जो वाटर लेवल राइज हुआ था उसको अलग से निकाल के हमने मेजर कर लिया, ठीक है। तो तुम्हें दिख रहा है यहाँ पर, जरा ध्यान से देखो, सिक्स के जी की बॉडी थी, टू के जी बायोन्ट फोर्स लगा, और इस टू के जी बायोन्ट फोर्स को तुमने कैसे बताया, जितना भी लेवल राइज हुआ था ये बॉडी डालने पे, वो सारा वाटर निकाल लो और उसका मेजरमेंट कर लो, जो इसका वेट आएगा, ठीक है, जो इसका वेट आएगा उतने ही वेट का बायोन्ट फोर्स लग रहा होगा। ये आर्किमिडीज की ऑब्जर्वेशन थी, ठीक है। तो ये बात समझ में आई या नहीं आई? देखो बहुत सिंपल सी बात है ये, बताओ, ठीक है। तो आर्किमिडीज ने क्या बताया, आर्किमिडीज ने बताया कि जब भी हम किसी चीज को क्या करते हैं, जब भी हम किसी चीज को किसी वाटर के अंदर डालेंगे तो वो चीज अपना वेट लूज कर देगी। कितना वेट लूज कर देगी, उतना वेट लूज कर देगी जितना वाटर लेवल राइज हो जाएगा, ठीक है। उस वाटर लेवल को जितना राइज हुआ अलग से निकाल लो, मेजर कर लो, तुम्हें ये पता लग गया तो तुम बता सकते हो इसने इतना वेट अपना अंदर क्या कर दिया है, लूज कर दिया है। तो इसको हम कहते हैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल। इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल मैं यहाँ तुम्हें लिखवा देता हूँ थोड़ा अच्छे से, ठीक है। आर्किमिडीज प्रिंसिपल, हाँ, आर्किमिडीज प्रिंसिपल क्या कहता है, when a body is partially or wholly immersed in a fluid, when a body is partially, partially or wholly, ठीक है, wholly immersed in a fluid, immersed in a fluid, ठीक है। जब भी किसी बॉडी को क्या करते हैं, fluid में हमने डुबाया, ठीक है, तो उस बॉडी को, उस बॉडी पे क्या लगता है, एक अपथ्रस्ट लगता है। So it experiences, it experiences an upward thrust, an upward thrust, thrust which is equal, which is equal to the weight, weight of the liquid displaced, weight of the liquid या fluid displaced, liquid displaced, ठीक है? कहने का सिंपल मतलब है कि जब भी हम किसी बॉडी को पानी के अंदर डालते हैं तो उस पर एक बायोन्ट फोर्स लगता है, और अगर तुम्हें वो बायोन्ट फोर्स पता करना है तो कुछ नहीं करना है, इस डायग्राम के अकॉर्डिंग देखो, अगर तुम्हें ये वाला बायोन्ट फोर्स पता करना तो कुछ बहुत सिंपल सा फैक्ट है। जैसी तुमने इस बॉडी को अंदर डाला तो कुछ वाटर लेवल राइज हो जाएगा, है ना? उस वाटर लेवल को अलग से निकाल के मेजर कर लो, जो उस वाटर लेवल का वेट आएगा उतना ही फोर्स अंदर लग रहा होगा। ये किसने बताया था? आर्किमिडीज ने। और यही है हमारा आर्किमिडीज प्रिंसिपल, ठीक है? तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल ने जनरली किसके बारे में बताया? उस बायोन्ट फोर्स के बारे में। जब किसी बॉडी को fluid में डालते हैं तो उस पे जो फोर्स लगता है, जो बायोन्ट फोर्स लगता है, ठीक है, उस फोर्स के बारे में बताया। और वो फोर्स कितना होता है? वो फोर्स होता है V rho g, V rho g, ठीक है। अब मैं ये तुम्हें प्रूव कराने जा रहा हूं, ये वी रो जी है क्या, ठीक है, ये वी रो जी है क्या और ये कैसे आया। ओके, तो ये है हमारा बायोन्ट फोर्स, यही है हमारा बायोन्ट फोर्स, ठीक है। यही यही बायोन्ट फोर्स जो है वो अपवर्ड या अप थ्रस्ट भी कहते हैं इसको, ठीक है, up thrust, up thrust force. बताओ किसी को कोई डाउट यहाँ तक, यहाँ तक किसी को कोई डाउट? अब मैं तुम्हें बस ये प्रूव कराने जा रहा हूं कि ये, कि ये, ये वाला फोर्स ना आया कैसे।
No sir.
ये बायोन्ट फोर्स जो बॉडी पे ऊपर की तरफ लगता है वो फोर्स का फॉर्मूला ये होता है, और ये आया कैसे ये हम प्रूव करने जा रहे हैं। ओके, अब जरा ध्यान से देखना हम कैसे प्रूव कर लेंगे इसको। बहुत सिंपल सा फैक्ट है, देखना एक डेरिवेशन के थ्रू हम इसको भी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। एक सेकंड, मैं तुम्हें एक डायग्राम, हाँ इसी डायग्राम को हम कर लेते हैं ना, इसी डायग्राम में हम इस चीज को कर सकते हैं। तो पेस्ट, ये देखो इसी डायग्राम के थ्रू हम इसको कर सकते हैं। हम्म, अच्छा एक, एक बात बताओ, कौन ये बताएगा, कौन ये बताएगा कि ये पूरी चीज वाटर के अंदर रखी हुई है, है ना, वाटर के अंदर रखी हुई है ये पूरी चीज। अच्छा वाटर के अंदर रखी हुई है तो मान लो यहाँ से इसके, इसका जो डिस, वो है वाटर की जो हाइट है ऊपर से इस पहली सरफेस तक वो एक्स है, ठीक है, और ये जो इसकी टोटल हाइट है ये एच है, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, यहाँ पर कुछ प्रेशर लग रहा होगा या नहीं लग रहा होगा? इस फर्स्ट फेस पे कुछ प्रेशर लग रहा होगा लिक्विड का या नहीं लग रहा होगा? बिल्कुल लग रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो प्रेशर कितना लग रहा है, P1। अच्छा क्या मैंने तुम्हें बताया था कि प्रेशर इस बॉटम पे भी लग रहा होगा, इस बॉटम पे भी तो एक प्रेशर लग रहा होगा, ठीक है। तो बेटा इस बॉटम पे भी एक प्रेशर लग रहा होगा। अच्छा ऊपर वाले फोर्स पे, ऊपर वाले फेस पे प्रेशर कैसे लग रहा होगा, फोर्स कैसे लग रहा होगा, नीचे की तरफ, ठीक है। F1 कह रहा हूं मैं इसको, क्या कह रहा हूं, F1। और नीचे पे फोर्स जो भी प्रेशर लग रहा है या फोर्स लग रहा है, ठीक है, वो कहाँ लग रहा होगा, ऊपर की तरफ। ऑल राइट। अच्छा एक बात बताना, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, जरा ध्यान से देखना। तो अब हम करने जा रहे हैं डेरिवेशन, ठीक है, तो प्रूफ कर लेते हैं इसका प्रूफ। तो एक बात बताओ, प्रेशर, अगर मैं तुमसे कह रहा हूं pressure on upper face, ठीक है, अपर फेस कितना है, तो उसको मैं कह रहा हूं P1। अच्छा P1 का फॉर्मूला मैंने तुम्हें बताया था, लिक्विड जब भी प्रेशर लगाता है तो फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है एच रो जी, राइट। अब जरा ध्यान से देखना, ऊपर से नीचे तक का, यहां तक का जो वाटर लेवल है वो कितना है, एक्स है, ये देख रहा है यहाँ पर एक्स है, तो यहाँ पर मैं एक्स रो जी लिखूंगा, कितना लिखूंगा, एक्स रो जी, ठीक है। अच्छा सिमिलरली प्रेशर को क्या हम फोर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं? हाँ कन्वर्ट कर सकते हैं। जो प्रेशर का फॉर्मूला होता है वो होता है फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है। तो यहाँ पर बताओ अगर मुझे इसी प्रेशर से फोर्स निकालना हो F1, तो हम क्या करेंगे, हम ऐसा कर सकते हैं, नहीं कर सकते, P1A, ठीक है। तो फोर्स बताओ, फोर्स कितना लग रहा है अपर फेस पे, तो ये हो जाएगा एक्स रो जी और यहाँ पर हो गया ए से मल्टीप्लाई, ये हो गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन। मतलब इस वाले फेस पे जो भी, इस वाले फेस पे जो भी प्रेशर, जो भी फोर्स लग रहा है वो कितना है, वो है x rho g A. All right, similarly बालक, सिमिलरली देखना नीचे वाले फेस पे बताओ कितना प्रेशर लग रहा होगा, तो pressure, pressure on lower, pressure on lower face, ठीक है, लोअर फेस पे प्रेशर कितना लग रहा है, वो लग रहा है हमारे पास P2, ठीक है। और P2 देखो ऊपर फेस से नीचे यहां तक की हाइट कोई बताएगा यहां तक की हाइट है क्या, ठीक है, यहां तक की हाइट कितनी है,
X plus H.
X plus H.
हाँ यहां तक की, हाँ हाँ, तो देखो यहां तक की जो हाइट हो गई वो हो गई x प्लस एच, ठीक है। तो यहां पर हम लिखेंगे x प्लस एच, ये तो हो गई हाइट, और यहां पर लिखेंगे रो और यहां पर लिखेंगे जी, ठीक है। सिमिलरली इससे हम F2 वाला फोर्स निकाल सकते हैं जो ऊपर की तरफ लग रहा है, तो वो कितना लग रहा है, वो हमारे पास लग रहा है, अ, x plus h rho g, और इसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, एरिया से, तो ये आ गई दूसरी इक्वेशन, ठीक है। तो देखो यहां पर जो मैंने बॉडी बनाई थी इस तरीके से, ऊपर से एक फोर्स लग रहा है कितना, x rho g, x rho g, ठीक है, नीचे से एक फोर्स लग रहा है ऊपर की तरफ, ठीक है, जो कि कितना है ये बताओ कितना है ये, x plus h rho g, rho g, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, अब इस बॉडी पे नेट, नेट फोर्स कहाँ लगेगा, ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, बताना कौन सा फोर्स ज्यादा है यहाँ पर। डेफिनेटली यहाँ पर ये लोअर वाला फोर्स ज्यादा है, है ना। तो since force on lower face is greater than upper, is greater than अपर अच्छा अपर वाले पे से ज़्यादा फोर्स लग रहा है तो बताओ बॉडी कहाँ पर मूव करने की कोशिश करेगी? बॉडी डेफिनेटली ऊपर मूव करने की कोशिश करेगी, है ना? तो ये थी हमारे पास, देखो, ये थी हमारे पास वो बॉडी जो पानी में सिंक है, ठीक है? ऊपर से फोर्स कितना लग रहा था? X rho g x rho g, नीचे से फोर्स कितना लग रहा है बताओ? नीचे से फोर्स लग रहा था x plus h rho g, और मैं यहाँ कह रहा हूँ, और ये दिख भी रहा है कि F2 वाला फोर्स ज़्यादा है तो सिमिलरली बॉडी क्या करेगी? ऊपर की तरफ़ इस पे एक नेट फोर्स लगेगा, है ना? ये जो नेट फोर्स ऊपर लग रहा है वो कितना होगा? डेफिनेटली इसको F2 two minus F one करके निकाला जाएगा। और बेटा यही जो फोर्स है, ये वाला जो फोर्स है, यही फोर्स है हमारा बायोन्ड फोर्स, ठीक है? तो मैं यहाँ पर कह सकता हूं, यहाँ पर जो बायोन्ड फोर्स आएगा, बायोन्ड फोर्स, ठीक है, वो नेट फोर्स होगा जो कि ऊपर की तरफ़ लग रहा है, और वो फोर्स आया कितना F, जो कि क्या कर कर आया, F2 two minus F one कर कर आ रहा है, ठीक है। अब मुझे कुछ नहीं करना है, F2 में से F1 minus कर देना है। तो बताओ क्या हो गया ये, F2 कितना है हमारे पास, F2 है हमारे पास x plus H, ठीक है, रो जी ए, ठीक है, माइनस F1 हमारे पास कितना है, x रो जी, ठीक है। इसको अगर हम सॉल्व करेंगे, इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो बताओ क्या हो जाएगा ये, ये हो गया x रो जी ए, ठीक है, प्लस इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो h rho g A minus यहाँ पर ए आएगा, ठीक है, एक्स रो जी ए। बताना किससे क्या कैंसिल हो गया भाई, ये देखो इससे इस वाले फैक्टर से ये वाला फैक्टर एक कैंसिल हो गया है ना। तो यहाँ पर नेट अपवर्ड फोर्स कितना आ रहा है, एच ए रो जी। अच्छा ये जरा ध्यान से देखो, ये है क्या, ये है area into height. Area into height क्या होता है भाई, कौन बताएगा? एरिया इंटू हाइट क्या होता है? Area into Height, volume,
Volume.
Volume.
ठीक है। तो ये हो गया वॉल्यूम, ये हो गया रो, ये हो गया जी।
Volume.
तो देखो जो भी बायोन्ड फोर्स लग रहा है ऊपर की तरफ वो बेटा इतना लग रहा है। और यही तो मैंने तुम्हें ऊपर लिखवाया था कि आर्किमिडीज ने ये बोला था कि जब भी किसी बॉडी को पानी में डुबाया जाएगा, है ना, तो उस पे एक बायोन्ड फोर्स लगता है जिसका फॉर्मूला क्या होगा, वी रो जी। और ये बायोन्ड फोर्स किसके इक्वल आएगा, जब भी हम किसी चीज को पानी में डुबो देंगे तो वो पानी में डूबते ही कुछ वाटर लेवल राइज होगा, उस वाटर लेवल राइज जो हुआ है उसको बाहर निकाल लो, उसका वेट कर लो, उसका वेट जो तुम कर लोगे, ठीक है, और ये जो बायोन्ड फोर्स जो आया है, ठीक है, ये दोनों क्या होंगे, सेम होंगे। यही बताया था आर्किमिडीज ने। बहुत सिंपल सा फैक्ट है ये। बताओ किसी को कोई डाउट? हाँ भाई, एनी डाउट?
No sir.
ठीक है, तो यहाँ पर जल्दी बता दो, अगर मैं लिखूं वी क्या है, ठीक है, तो वी है यहाँ पर volume of the body, volume of the body, ठीक है, इमर्स्ड।
रो क्या है? रो रो है यहाँ पर डेंसिटी ऑफ़ लिक्विड। सर ये ये सर ये इक्वल एट इक्विलिब्रियम में होंगे। देखो, जरा ध्यान से देखो, अभी तो ये इक्विलिब्रियम में नहीं है। अभी ये केस इक्विलिब्रियम में कैसे है? यहाँ ध्यान से देखो, अभी तो इस पे नेट फोर्स लग रहा है ना, कहाँ जा रही है बॉडी? ऊपर की तरफ़ जा रही है है ना? तो अभी तो ये इक्विलिब्रियम में नहीं है, ठीक है? इक्विलिब्रियम में होता है तो नेट फोर्स ज़ीरो आता है, ओके? तो यहाँ पर रो क्या हो गया? रो हो गया यहाँ पर density of density of liquid density of liquid okay और यहाँ पर जी क्या हो गया? जी हो गया acceleration due to gravity acceleration due to gravity ठीक है? हाँ अब जरा ध्यान से देखो यहाँ पर, बताओ।
सर
हाँ बोलो। बोलो बोलो।
इसमें वेट नहीं आया।
वेट वेट आएगा ना?
हाँ।
देखो वेट आएगा। वॉल्यूम इनटू डेंसिटी क्या होता है? मास ही तो होता है। और मास इनटू ग्रेविटी क्या होता है? वेट ही तो होता है। है ना? देखो वॉल्यूम इनटू डेंसिटी ये कुछ नहीं होता, ये मास होता है, ठीक है? और ये जी है। अब याद रखना, ये मास ऑफ़ द बॉडी नहीं है। अगर तुमने इसको मास ऑफ़ द बॉडी ले लिया तो बेटा तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी, ठीक है? ये मास ऑफ़ द बॉडी नहीं है, ये क्या है? Mass of the liquid displace mass of the liquid displaced liquid displaced ठीक है? बस इतनी बात याद रखनी है तुम्हें। अगर तुमने इतनी बात याद नहीं रखी तो गड़बड़ हो जाएगी कहानी। और पूछो, और किसी को कोई डाउट हो तो। हाँ भाई। नहीं? चलो तो इससे प्रूव होता है, इससे प्रूव होता है जो बायोन्ड फोर्स है, ठीक है? वो मा, वो क्या है? Weight of the liquid displace के इक्वल आता है। यही आर्किमिडीज ने बताया था, ठीक है? So this proves Archimedes principle right इसमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए किसी को भी। याद रखना, ये जो वी रो आ रहा है, इससे जो मास बन रहा है, ये मास ऑफ़ द बॉडी नहीं है, ये mass of the liquid displace है। जब भी किसी चीज़ को पानी के अंदर डालेंगे तो वाटर लेवल जो राइज होगा, ठीक है, उस वाटर लेवल जो राइज होगा उसको इकट्ठा करके जो वेट आएगा, ये वो वेट है, ठीक है, ये वो मास है, राइट। कोई डाउट? नो सर। अच्छा चलो अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो अब एपरेंट वेट निकालते हैं, ठीक है। एपरेंट वेट निकालते हैं किसका? इमर्स बॉडी का, ठीक है। एपरेंट वेट, ठीक है। अच्छा एपरेंट वेट क्या होता है? एपरेंट वेट देखो बहुत सिंपल चीज़ है यार, जब तुम पानी के अंदर जाओगे तो तुम्हें अपना वेट हल्का लगता है या भारी लगता है? हाँ भाई, हल्का लगेगा, भारी लगेगा, बताना।
हल्का।
हल्का। हाँ हल्का लगेगा।
हल्का सर हल्का।
तो तुम्हें अपना एक्चुअल वेट महसूस नहीं होगा। ये तुम्हें लिफ्ट वाला केस नहीं याद आ रहा कुछ? जब हम लिफ्ट में जाते थे तो लिफ्ट में हमें अपना एक्चुअल वेट महसूस नहीं होता, ठीक है? या तो हमें ज़्यादा महसूस होगा या कम महसूस होगा ऊपर नीचे होने पे, अगर एक्सीलेट कर रही है लिफ्ट तो, ठीक है? तो उसको हम क्या कहते थे? एपरेंट वेट कहते थे। तो याद रखना, जब भी हम किसी चीज़ को पानी के अंदर डालेंगे, ठीक है, तो वो अपना वेट कुछ क्या कर देगी? लूज कर देगी। तो मान लो मेरे पास ये एक बॉडी है, ठीक है, ऐसे करके एक बॉडी है, और बेटा ये वाटर में है, ठीक है, मान लो ये वाटर में है, ये वाटर में रखी हुई है ऐसे करके, ठीक है, वाटर के अंदर सबमर्ज है ये बॉडी, इमर्ज्ड है ऐसे करके, ठीक है। अच्छा इस पे बताओ नेट फोर्स कितने कितने लग रहे हैं? एक फोर्स तो इस पे क्या लग रहा है, कौन बताएगा? एक फोर्स तो सिमिलरली यहाँ पर पता लग रहा है, क्या लग रहा है? वेट, ठीक है, और वो
एम जी
M G
होगा एम जी। अच्छा एम जी में मास, ये एम किसका मास है? बॉडी का मास है, याद रखना किसका मास है? बॉडी का मास है, ठीक है। अच्छा मान लो इस बॉडी की जो डेंसिटी है ना वो सिग, सिग्मा है, सिग्मा, ठीक है, और ये डेंसिटी जो वाटर की डेंसिटी है, इस fluid की जो डेंसिटी है वो रो है। दोनों देखो अलग अलग करके दिखा रहा हूं मैं, डेंसिटी ऑफ बॉडी अलग है, डेंसिटी ऑफ लिक्विड अलग है, राइट। दूसरा फोर्स हमने पढ़ा कि इस पे एक बायोन्ड फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ, है ना, एक बायोन्ड फोर्स फील होगा जो कि किसके इक्वल होगा? वी रो जी के, ठीक है। तो बताना बेटा इस पे जो नेट फोर्स लगेगा, जो नेट वेट होगा इसका, डेफिनेटली वो अभी भी नीचे की तरफ है, ठीक है, जो इसका नेट वेट है वो नीचे की तरफ है, और वो आएगा कैसे? वो आएगा एमजी में से ये बायोन्ड फोर्स क्या करके, माइनस करके। तो अगर तुम्हें कभी भी एपरेंट वेट निकालना है, एपरेंट वेट, ठीक है, तो एपरेंट वेट निकालने के लिए तुम्हें कुछ नहीं करना, रियल वेट में से, ठीक है, रियल वाले वेट में से क्या कर देना है, फोर्स ऑफ बायोन्सी क्या कर देना है, माइनस कर देना है, ठीक है। चलो रियल वेट बताओ कितना है, रियल वेट था मास इनटू ग्रेविटी, ठीक है, और ये वाला वेट कितना था, ये था वी रो जी, राइट, ये था हमारा एपरेंट वेट। अच्छा एक बात बताना, ये जो बॉडी का मास है, क्या इसके मास को मैं ऐसे नहीं लिख सकता, इसके मास को भी तो वॉल्यूम इनटू डेंसिटी लिख सकता हूं, हाँ भाई, ठीक है। तो यहां पर क्या आ जाएगा बताओ, एपरेंट वेट हमारा क्या आ गया, एपरेंट वेट हमारा आ जाएगा वी, ठीक है, मास को जब तोड़ोगे तो वॉल्यूम इनटू डेंसिटी। अच्छा क्योंकि ये मास ऑफ द बॉडी है, ये मास ऑफ द बॉडी है, तो ये आएगा volume into density of the body, density of the body sigma है, और ये जी हो गया, ठीक है, माइनस फोर्स ऑफ बायोन्सी कितना हो गया, वी रो जी, राइट। तो बताना यहाँ पर एपरेंट वेट क्या आ गया हमारे पास, एपरेंट वेट कितना आया, इसमें क्या क्या चीज कॉमन आ गया हमारे पास, वी कॉमन आ गया, जी कॉमन आ गया, ठीक है, सिग्मा माइनस रो, ठीक है।
वी और जी।
तो बेटा ये हो गया हमारा एपरेंट वेट, इतना वेट उस बॉडी को फील हो रहा होगा इस वाटर के अंदर। ओके, बताओ किसी को कोई डाउट यहाँ तक? एनी डाउट? कोई डाउट नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से तो।
No sir.
चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
सर ये दो सेम है।
क्या कह रहे हो?
ये जो वी है दोनों सेम है वाटर में और बॉडी का।
हाँ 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 हाँ, ये सोचो, अ, अगर तुम किसी चीज को पानी में इमर्स कर रहे हो तो कितना वॉल्यूम ऊपर आएगा बताना, कितना वॉल्यूम ऊपर आएगा, जितना वॉल्यूम होगा उस बॉडी का, सोच के देखना। मान लो तुम्हारे पास एक बॉल है, है ना, एक बॉल को तुमने पानी के अंदर डाल दिया बहुत उससे, तो कितना वाटर लेवल राइज होगा, उस वॉल्यूम जो उस बलून का वॉल्यूम है उतना ही तो वाटर लेवल राइज होगा। ओके
Yes sir.
ठीक है, ठीक है, चलो सही है, ये हो गया हमारा, ठीक है। तो एपरेंट वेट भी हमने कैलकुलेट कर लिया यहाँ पर, किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए यहाँ पर थोड़ा सा भी, ठीक है। अच्छा एक बात बताना, अगर मैं यहाँ से सिग्मा भी बाहर निकाल लूँ, ठीक है, सिग्मा भी बाहर निकाल लूँ तो ये बचेगा क्या, वी सिग्मा जी, सिग्मा भी मैंने बाहर निकाल लिया तो यहाँ वन बचेगा, यहाँ रो बाय सिग्मा बचेगा, है ना। अच्छा यहाँ पर देखो वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, ये क्या आ गया, मास ऑफ द बॉडी आ गया, ठीक है, और mass, mass into gravity one minus rho और ये सिग्मा आ गया। इसको और भी ज्यादा हम लिख सकते हैं, ये क्या है, वेट ऑफ द बॉडी है, one minus rho by sigma, ठीक है। तो ये एपरेंट वेट है, ये भी एपरेंट वेट है, ऊपर वाला भी एपरेंट वेट है, जैसे भी तुम कैलकुलेट करना चाहो, ठीक है। तुम्हारी जगह मैं होता तो ये सारी इक्वेशन याद नहीं रखता, मैं बस इतना याद रखता कि ऐसा डायग्राम बनाना है अपने मन में कि एक बॉडी एक वेट नीचे की तरफ लग रहा है, एक फोर्स ऑफ बायोन्सी ऊपर लग रहा है, दोनों को माइनस कर देना, दो मिनट में ये, ये, ये फॉर्मूला आ जाएगा, देखो ये वाला। ओके, बोलो किसी को डाउट यहाँ तक, कोई डाउट? नो डाउट। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमारा जो इसमें टॉपिक बचा है आर्किमिडीज में, ये है लॉ ऑफ फ्लोटेशन, ठीक है, law of flotation, law of flotation, ठीक है। तो लॉ ऑफ फ्लोटेशन क्या है, जरा ध्यान से देखना इसको, लॉ ऑफ फ्लोटेशन। अच्छा, लॉ ऑफ फ्लोटेशन में, लॉ ऑफ फ्लोटेशन में तुम्हें एक डायग्राम दिखा रहा हूं मैं, ठीक है, यहाँ पर एक डायग्राम दिखा रहा हूं, इस डायग्राम को जरा ध्यान से देखना, ये देखो, बताओ तीनों डायग्राम में क्या फ़र्क है? तीनों डायग्राम में क्या फ़र्क है? ये पहले वाले डायग्राम से तुम्हें क्या पता चल रहा है? देखो, पहले वाले डायग्राम में बॉडी क्या कर गई है? सिंक कर गई है, ठीक है? कंप्लीटली बॉडी सिंक कर गई है है ना? अच्छा दूसरे वाले डायग्राम में तुम्हें क्या दिख रहा है? बॉडी
जस्ट फ्लोट कर रही है।
फ्लोट कर रही है, बिल्कुल ना ऊपर है ना नीचे, बिल्कुल वाटर के अंदर ही फ्लोट कर रही है, ठीक है? फ्लोटिंग इनसाइड इनसाइड फ्लोट कर रही है, ठीक है? यहाँ पर बताओ क्या हो रहा है? यहाँ पर भी बॉडी फ्लोट ही कर रही है, लेकिन तुम्हें क्या दिख रहा है यहाँ पर बताना? इसमें कुछ पार्ट ऊपर दिख रहा है, नहीं दिख रहा है?
कुछ पार्ट ऊपर।
ठीक है? Some part inside some part submerge ठीक है? कुछ कुछ आउटसाइड तो यहाँ पर देखो कुछ इस तरीके से तुम्हें दिख रहा होगा।
आउटसाइड
अच्छा यहाँ पर अगर कोई बॉडी सिंक हो रही है तो देखो बिल्कुल सही सिंपल सी बात है। बताना कौन सा फोर्स ज़्यादा होगा? फोर्स ऑफ़ बायोन्सी ज़्यादा होगा या वेट ज़्यादा होगा?
वेट ज्यादा होगा।
सर वेट ज्यादा होगा।
वेट
वेट ज़्यादा होगा, ठीक है? मान लो तुमने एक किलोग्राम का कोई बट्टा, जिसे कहते हैं वेट, ठीक है, वो डाल दिया। अब बेटा उस पर इतना लॉ ऑफ़ फ्लोटेशन मतलब बायोन्सी लग ही नहीं पा रही है, इतना फोर्स लग ही नहीं पा रहा है, ठीक है? तो क्या होगा, बताओ क्या होगा? वो उसके अंदर डूब जाएगा, ठीक है? मतलब वेट वहाँ पर डोमिनेट कर रहा था बायोन्ड फोर्स से तो वो सिंक कर गया, ठीक है? सिमिलरली इन दोनों में बताओ क्या हो रहा होगा? इन दोनों में बताओ क्या हो रहा होगा? क्या तुम्हें यहाँ ऐसा नहीं लग रहा कि यहाँ पर वेट, ठीक है, ये दोनों क्या है? ये दोनों इक्विलिब्रियम कंडीशन है, ठीक है, यहाँ पर दोनों में ही बॉडी क्या कर रही है? फ्लोट कर रही है। तो यहाँ पर वेट या तो इक्वल होना चाहिए या कम होना चाहिए किसके? फोर्स ऑफ़ बायोन्सी के। अरे बोलो सही बात है ये, ठीक है,
Yes sir.
ये तो पहली कंडीशन हो गई।
सर सी वाले तो
हाँ दूसरे वाले में ये होगा ना, सी वाले में ऐसा करके। अरे सही है, ये देखो, ओके राइट। तो चलो बताना।
यस।
अच्छा जरा ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, अब मैं जो करवाने जा रहा हूं, ठीक है। If body sink, if body sink, ठीक है, अगर बॉडी डूब जाती है तब बताओ क्या कह रहे थे हम? ये कह रहे थे वेट ऑफ द बॉडी ज्यादा है, ठीक है, weight of body is more than force of buoyancy, force of buoyancy, ठीक है। अच्छा बताना वेट का फॉर्मूला क्या होता है? वेट का फॉर्मूला क्या होता है? मास इनटू ग्रेविटी, ठीक है। फोर्स ऑफ बायोन्सी का फॉर्मूला क्या था?
ग्रेविटी
वी रो जी, ठीक है। तो जी से जी क्या हो गया? कैंसिल। अच्छा मास को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं? मास को हम लिख रहे हैं volume into density of the body, क्योंकि ये मास ऑफ द बॉडी है तो यहाँ पर डेंसिटी ऑफ द बॉडी आएगा और यहाँ पर आएगा वी रो, ठीक है। अच्छा वी से वी क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर ये बताना, अगर density of the body is greater than density of the fluid, तो बताना बॉडी सिंक कर जाएगी नहीं कर जाएगी?
कर जाएगी सर।
Yes sir.
कर जाएगी, ठीक है। तो बताना आयरन, अगर मैं किसी आयरन नीडल को या कोई भी आयरन मेटल डालूं वाटर के अंदर तो क्या वो फ्लोट करेगी या डूब जाएगी? डूब जाएगी,
सर डूब जाएगी।
सर
ठीक है। बताओ ये बात समझ में आई या नहीं आई? I hope समझ में आ गई होगी, है ना। चलो दूसरा केस देख लेते हैं। अच्छा दूसरे केस में हमारे पास दो केस हैं फ्लोटेशन के, ठीक है। एक तो जब बॉडी बिल्कुल ही पानी के अंदर है, बिल्कुल ना ऊपर है ना नीचे है, इस केस में क्या होगा? इस केस में वेट ऑफ द बॉडी बिल्कुल फोर्स ऑफ बायोन्सी के क्या हो जाएगा? इक्वल हो जाएगा, बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल ऐसा होगा। अच्छा जैसी ऐसा होगा तो बताओ तुम क्या लिख सकते हो? वेट लिख सकते हो एमजी, फोर्स ऑफ बायोन्सी है तुम्हारे पास वी रो जी, ठीक है। यहां से बताओ मास को क्या लिख सकते हो? मास को लिखोगे वॉल्यूम इनटू डेंसिटी और ये ग्रेविटी और ये हो गया वी रो जी, ठीक है। याद रखना बेटा यहाँ पर सिग्मा किसकी डेंसिटी है बताना?
ऑब्जेक्ट की।
हाँ, डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है। और यहाँ पर रो किसकी डेंसिटी है? Rho, density of fluid, हाँ डेंसिटी ऑफ fluid, ठीक है, इसमें कंफ्यूज मत होना बस।
liquid की।
अच्छा यहाँ पर बताओ किससे क्या कैंसिल हो गया? वी से we cancel हो गया, जी से जी कैंसिल हो गया, ठीक है। क्या बचा? Sigma is equal to rho. इससे मुझे क्या पता चला कि अगर ऑब्जेक्ट की डेंसिटी और fluid की डेंसिटी क्या है, सेम है, तो वो चीज कभी डूबेगी नहीं, सिंक होके रहेगी, ठीक है, बिल्कुल सही बात है ये, ठीक है। थर्ड बताओ, थर्ड वाला, थर्ड वाला, when wait कम है और फोर्स ऑफ बायोन्सी ज्यादा है, तो ये तो बड़ा कंफर्टेबल वाला केस है, है ना। इसमें बॉडी बहुत अच्छे से फ्लोट करेगी, ऊपर ही रहेगी। तुमने लाइफ जैकेट देखा है? लाइफ जैकेट जो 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 जब भी कभी डूबने से खतरा होता है तो लाइफ जैकेट पहना देते हैं उसे।
यस सर.
उस लाइफ जैकेट में होता क्या है?
एयर.
एयर होता है, एयर होता है या ऐसा कोई मटेरियल होगा जिसकी डेंसिटी वाटर की डेंसिटी से क्या होगी, कम होगी, इसलिए बेटा वो कभी फ्लोट नहीं करेगी, है ना।
फील्ड होती है।
सोच के देखना, बिल्कुल सही बात है, है ना। चलो ये बताओ, इस केस में बताओ यहाँ पर क्या होने वाला है। यहाँ पर हम वेट को क्या करेंगे, यहाँ पर वेट को हम रख सकते हैं एमजी, ठीक है, यहाँ पर रखेंगे वी रो जी। बताओ यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर रखेंगे मास की जगह आ जाएगा वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, ठीक है, और ये हो गया वी रो जी, इससे ये कैंसिल हो गया, बताना सिग्मा और रो। अगर density of the body less है डेंसिटी ऑफ वाटर से, तो बेटा वो बॉडी सिर्फ तैरेगी नहीं, उसका कुछ पार्ट ऊपर भी रहेगा। बोलो सही बात है ये? बिल्कुल सही बात है।
Yes sir.
अच्छा एक बात बताना, किसकी डेंसिटी ज्यादा होती है, आइस की या वाटर की?
वाटर की।
वाटर की।
वाटर की सर।
वाटर की। और आइस की डेंसिटी क्या होती है? कम होती है। तो अगर मैं आइस को डालूँगा उसके अंदर तो बताना वो फ्लोट करेगी नहीं करेगी ऊपर? हाँ भाई।
करेगी Sir.
Yes sir.
अच्छा तुमने वो देखा है आर्कटिक अंटार्कटिका में आइसबर्ग है बहुत बड़े बड़े है ना?
Yes sir.
वहाँ पर क्या होता है, बहुत सारी बहुत बड़ी बड़ी आइस है, ठीक है, जो जिसमें बहुत सारा पार्ट ऊपर होता है और उसका लगभग 90 परसेंट पार्ट नीचे होता है, ठीक है। तो वहाँ पर भी बॉडी फ्लोट कर रही है, लेकिन कुछ पार्ट ऊपर है और कुछ पार्ट नीचे है। ये वाला पार्ट आइसबर्ग वाला ही पार्ट है, ठीक है, याद रखना। ओके, तो I hope तुम कुछ क्वेश्चन करने के लिए काबिल हो गए हो अब। तो इससे पहले ना मैं तुम्हें एक फॉर्मूला लिखवा दे रहा हूँ जो एनसीईआरटी में बहुत इंपॉर्टेंट बता रखा है, ठीक है। तो ये चीज याद रखना तुम, देखो fractional fractional submerged volume of floating body, of floating body, ठीक है। इस चीज को जरा ध्यान से देखना, ये मैं क्या बताना चाहता हूँ, ध्यान से देखो। हाँ, इसके लिए ना मैं तुम्हें एक डायग्राम दिखा दे। अच्छा फिर से ज्वाइन करो, हमारे पास टाइम खत्म हो रहा है ना, फिर से ज्वाइन करो, फिर से ज्वाइन करोगे तो अच्छा समझ में आ जाए। चलो ज्वाइन करो फिर से, ठीक है बेटा। तो हमें देखो इस वाले टॉपिक में हमें क्या करना है, सबसे पहले तो ये डायग्राम तो तुम्हें दिख ही रहा होगा, ठीक है, कि ये एक आइसबर्ग है, ठीक है, बहुत बड़ा आइसबर्ग है ये, जिसका 90% पार्ट, जरा ध्यान से देखना, इसका 90% पार्ट क्या है, नीचे है, ठीक है। इसका अगर मैं कहूं 90% पार्ट नीचे है, ठीक है, और सिर्फ इसका 10% पार्ट ऊपर है, ठीक है। अब तुम्हें क्वेश्चन ना कई बार ऐसा आएगा कि एक बॉडी ऐसे फ्लोट कर रही है जैसे ये आइसबर्ग फ्लोट कर रहा है, है ना, तो ये ये पूछेगा कि बताओ कितना पार्ट ऑफ ये जो आइसबर्ग है ये ऊपर है इस वाटर के, ठीक है, ऐसे करके पूछेगा तुमसे, तो ये वाला पार्ट पूछेगा। तो देखो ये वाला पार्ट हम बहुत इजीली निकाल सकते हैं। सबसे पहले एक बात बताओ, क्या ये बॉडी अभी फ्लोटेशन में है या नहीं है? ये है फ्लोटेशन में। फ्लोटेशन में इसका मतलब क्या है?
Yes sir.
फ्लोटेशन में देखो इसका मतलब सिंपल मतलब क्या है, ये जो सबमर्ज वाला पार्ट है इसका जो वेट होगा, ठीक है, वो वेट ऑफ the बायोन्सी के इक्वल होना चाहिए। बोलो सही बात है। तो यहाँ पर देखो मैं ऐसे लिखूँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा वेट ऑफ द बॉडी, ठीक है, वेट ऑफ द बॉडी, इस पूरे बॉडी को, इस पूरी बॉडी के वेट को किसने संभाल रखा है बताना, weight of the buoyancy force, ठीक है, हाँ force of force of buoyancy ठीक है फोर्स ऑफ़ बायोन्सी और याद करो फोर्स ऑफ़ बायोन्सी किसके इक्वल होता था?
Bye bye.
फोर्स ऑफ़ बायोन्सी इक्वल होता था weight of the liquid displace weight of the liquid displace liquid displaced अच्छा एक बात बताना, इस इस यहाँ पर जो लिक्विड डिस्प्लेस होगा वो कितने पोर्शन की वजह से होगा? सिर्फ़ इस 90 परसेंट पार्ट की वजह से ही तो होगा जो भी राइज होगा। अरे वाटर लेवल में जो भी राइज होगा इस 90 परसेंट पोर्शन की वजह से ही तो होगा जो वाटर के अंदर है। बताओ ये बात सही है? बात सही है ये?
Yes sir.
ठीक है? तो यहाँ पर यहाँ पर हम लिख रहे हैं वेट ऑफ़ द बॉडी जिसको संभाल रखा है, ठीक है?
Yes sir.
वेट ऑफ़ द बॉडी किसके इक्वल होगा? Weight of the liquid displace के इक्वल होगा, ठीक है? और ये मैंने कहीं से नहीं लिखा, ये मैंने आर्किमिडीज प्रिंसिपल लिखा है और कुछ नहीं लिखा है यहाँ। तो देख, बताओ weight of the body weight का फॉर्मूला क्या होता है? मास इनटू ग्रेविटी ठीक है? और और यहाँ पर weight of the liquid displace weight तो वही पार्ट लिक्विड डिस्प्लेस करेगा जो अंदर है इनसाइड है सबमर्ज वाला पार्ट ठीक है?
M G
तो यहाँ पर मैं लिखूँगा वेट ठीक है? वेट जो अंदर वाला पार्ट है, ये वाली वॉल्यूम जो सबमर्ज्ड है we dash ठीक है? यहाँ पर आ जाएगा रो ठीक? ये आ जाएगा जी राइट अब हम इस मास को क्या लिख सकते हैं? इस मास को लिखेंगे वॉल्यूम यहाँ पर इसको लिखेंगे डेंसिटी क्योंकि मास ऑफ़ द बॉडी है ये ये हो गया ग्रेविटी ठीक है? वी रो ऐसा करके, ठीक है? अब जरा ध्यान से देखना, बताना किससे क्या चीज़ कैंसिल हो रही है। जी से जी कैंसिल हो गया है ना? अब जल्दी बताओ यहाँ पर वी क्या है? वी है total volume of the body ठीक है? यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ V is the total volume of the body तो यहाँ पर हमारे पास इक्वेशन आ गया वी रो किसके इक्वल है? We dash और यहाँ पर इसके, देखो इसके इक्वल है ये, है ना? तो जल्दी बताओ क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ? We dash by we हाँ भाई we dash by we किसके इक्वल आएगा? सिग्मा डिवाइड बाय रो ध्यान से देखो, ठीक है? और ये वी रो क्या था? ये we dash यहाँ पर क्या है? We dash है सबमर्ज पार्ट सबमर्ज्ड पार्ट ठीक है? और ये वी क्या है? Total part of the body ठीक है? टोटल पार्ट और ये किसके इक्वल आ रहा है? ये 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 सिग्मा किसकी डेंसिटी है बताना? सिग्मा किसकी डेंसिटी है?
Object
iceberg की।
Density of body.
I
हाँ density of body very good ठीक है? और ये रो किसकी डेंसिटी है जल्दी बताओ।
water की।
fluid
Density of
density of fluid ठीक है? या जो भी लिक्विड है वो, बोलो। इस फॉर्मूले को याद रखना, ये फॉर्मूला ना ज़िंदगी में भूल मत जाना, क्योंकि नीट वीट के ऊपर, इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं कि कितना पार्ट समझ है, वो फ्रैक्शन बताओ। एक क्वेश्चन करवा दूँ इसके ऊपर, ठीक है? एक क्वेश्चन कर लेते हैं इसके चलो एक
yes sir.
Yes.
क्वेश्चन हाँ एक क्वेश्चन मैं यहाँ लिखवा रहा हूँ। जरा देखते हैं कितने बच्चे इसको एक्टिवली कर पाते हैं, ठीक है? ये देखो, मुझे बताओ क्या क्या गिवन है इसमें बस।
हाँ देखो तुम्हारे पास एक क्वेश्चन गिवन है इस तरीके का, ठीक है? ये कैसे करोगे तुम? तुम्हें क्या गिवन है पता है? तुम्हें एक वही एक आइसबर्ग गिवन है, ठीक है? और तुम्हें बताना है what fraction of iceberg is above the surface of water, ठीक है? कितना fraction surface above the water है ये बताना है, ठीक है? तो एक बात याद करो, मैंने तुम्हें बताया था V dash divide by V किसके इक्वल होता है? Density of body divide by density of water, ठीक है? अच्छा ये वाला we dash क्या था? वी वी डैश तो सबमर्ज पार्ट था ना। हाँ भाई, वी डैश तो हमारे पास क्या था? Submerge part, okay.
Yes sir.
हाँ तो अब बताना अगर मैं इसमें वैल्यू पुट कर दूं तो हमारे पास क्या क्या आ जाएगा, जल्दी बताओ। क्या मेरे पास ये नहीं आ जाएगा? देखना जरा ध्यान से, V dash by V, ठीक है, यही फ्रैक्शन क्या है?
V dash
सबमर्ज्ड है, fraction of body submerge, body submerged, submerge मतलब इस फ्रैक्शन की बॉडी सबमर्ज्ड है, ठीक है। सिग्मा बताओ, बॉडी का, बॉडी का मतलब डेंसिटी ऑफ आइस कितनी गिवन है? 917, ठीक है। और डेंसिटी ऑफ वाटर कितना, सी वाटर कितना है? 1025, ठीक है। अगर मैं इसको सॉल्व कर दूं तो क्या आ जाएगा बताओ? वी डैश बाय वी आ जाएगा, जो कि कितना आएगा, इसको भी सॉल्व करो, इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा? 0.917 के आसपास आ जाएगा, ठीक है। अच्छा ये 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 बताओ ये क्या गिवन है? क्या ये वो फ्रैक्शन गिवन है जो बाहर है या ये वो फ्रैक्शन गिवन है जो अंदर है? ये क्या गिवन है सोच के बताओ, ये वाली, ये वाला चीज क्या गिवन है? फ्रैक्शन सबमर्ज्ड या fraction out of the body?
Sir जो Out of the body.
fraction submerged.
Submerged. अरे वी डैश बताओ क्या था? वी डैश तो सबमर्ज पार्ट था ना भाई, यह देखो, हाँ वी डैश तो सबमर्ज वाला पार्ट था, सबमर्ज जितना इसके अंदर है।
Sir submerged है।
तो ये, ये पता है किसका आंसर आ रहा है? ये आंसर आ रहा है जितना पार्ट सबमर्ज है, ठीक है। अब एक बात बताना, जितना पार्ट सबमर्ज है, अगर इसको तुम परसेंटेज में निकालोगे, बताना अगर तुम इसको परसेंटेज में निकालोगे कि कितना पार्ट सबमर्ज है, तो इंटू हंड्रेड करोगे या नहीं करोगे? इंटू हंड्रेड करना, बताना कितना आ रहा है, इंटू हंड्रेड करो, बताओ कितना आ गया ये।
91.7।
91.7% पार्ट क्या है? अंदर है, अंदर सबमर्ज्ड है, ठीक है। अब ये बताओ कितना पार्ट ऊपर है, ये कैसे निकालोगे, ये कैसे निकालोगे?
सर टोटल में से सबमर्ज पार्ट माइनस कर देंगे।
हाँ, fraction of body outside, fraction of body outside of water, outside of sea water, of sea water. तो ये कैसे निकालोगे? कुछ नहीं करना, 100% में से क्या कर देना, 100% में से इतना परसेंट माइनस कर दो, 91.7%, ठीक है। तो आंसर कितना आ जाएगा बताओ?
Nine point three.
हाँ तो ये nine eight
Eight point three percent.
Eight point three.
eight point three percent part इसका क्या है? ऊपर है, ठीक है? बाकी nine P one point seven percent part क्या है? इनसाइड है। याद रखना, ये जो V dash by V rho ये जो तुमने निकाला है, ये सबमर्ज पार्ट है, कितना अंदर है, ये चीज़ है ये, ठीक है? अगर ये निकालना हो कि कितना आउटसाइड है तो ये वाला पहले निकालो और उसमें से माइनस कर दो हंड्रेड में से। बोलो, बात समझ में आ गया ये क्वेश्चन? हाँ भाई,
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, बहुत सिंपल था ना ये क्वेश्चन, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये।
Sir.
अगर ये पल्ले पड़ गया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है।
Yes sir.
यहाँ तक बताओ किसी को कोई भी डाउट किसी भी टाइप का, कोई डाउट नहीं है?
Yes sir.
आगे बढ़ लें नेक्स्ट टॉपिक पे, ठीक है। तो बेटा याद रखो तुम्हारा fluid एट रेस्ट एंड हो गया है, ठीक है।
Yes sir.
Fluid एट रेस्ट जिसको हम हाइड्रोस्टैटिक्स कह रहे थे, ठीक है, वो क्या हो गया, एंड हो गया, यहाँ पर खत्म हो गया, वो खत्म। सर रिकॉर्डिंग ऑन कर लो, रिकॉर्डिंग तो ऑन है, रिकॉर्डिंग ऑन है, don't worry, ठीक है। तो बेटा हमारा हाइड्रोस्टैटिक क्या हो गया, खत्म हो गया है, हाइड्रोस्टैटिक्स, ठीक है, खत्म हो गया है। अब हमें नेक्स्ट क्लास से क्या स्टार्ट करना है बताओ, नेक्स्ट क्लास से क्या स्टार्ट करना है, fluid dynamics, ठीक है।
Fluid dynamics.
Fluid
Accelerating.
Fluid dynamics start करेंगे और बहुत अच्छे से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन उसके भी करेंगे। मुझे लग रहा है इसके लिए कुछ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन भेज देने चाहिए तुम्हें, क्यों,
Yes sir.
है ना? तो इसके प्रैक्टिस के लिए मैं क्वेश्चन तुम्हें।